इस पापड़ को बनाने में आप कभी फेल हो ही नहीं सकते हैं। इस पापड़ को बनाने के लिए आपको गैस चलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ chakli papad, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे कोई भी बना सकता है। देखने में तो खूबसूरत लगता ही है और खाने में भी बिल्कुल मार्केट जैसा इसका स्वाद आता है। आप बहुत अलग-अलग तरह के इसमें स्वाद डाल सकते हैं, मसाले वगैरह डाल सकते हैं। मैंने इसे सिंपल ही बनाया है, बहुत ज़्यादा कुछ स्पाइस वगैरह नहीं डाला है। और आप इसे बचे हुए चावल से भी बना सकते हैं अपने घर में। और आपके पास अगर बचा हुआ चावल नहीं है तो थोड़ा सा चावल भात बना लीजिए और आप इसे उससे बना सकते हैं। तो मेरे पास एक कटोरी बचा हुआ चावल है, मैंने उसे ही लिया है और अब मैं इसे डाल लिया है अपने मिक्सी जार में। और इसमें मैं डाल लेती हूँ दो हरी मिर्च, जिसको मैंने छोटे-छोटे टुकड़े में काट लिया है। आप इसकी जगह पे लाल मिर्च भी डाल सकते हैं या फिर आप चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं। क्योंकि मैं हरी मिर्च ले रही हूँ तो इसीलिए मैंने इसे पीसने के टाइम ही डाल दिया है। तीन चार चम्मच मैंने इसमें पानी डाला है और अब मैं इसे पीस लेती हूँ। पीसते वक्त आपको इसे रुक रुक कर चलाना है, कंटिन्यू आपको नहीं चलाना है। पहले इसे चलाइए फिर रुकिए, चलाइए फिर रुकिए। उसके बाद में एक बार इसे आप खोल करके देख लीजिए और इसे चम्मच की हेल्प से आप अच्छी तरह इसे ऊपर नीचे यानी कि चला लीजिए। अच्छी तरह ऊपर नीचे कर लेंगे तो सारी, सारा जो मिर्च वगैरह है ना वो भी मिल जाएगा। और दो तीन चम्मच पानी इसमें और डाल लेते हैं और इसे पीस लेते हैं। तो ये देखिए मैंने इस तरह इसे पीस लिया है। थोड़ा बहुत एक आधी आपको थोड़ा सा दरदरा भी रहेगा तो कोई बात नहीं, बहुत ज़्यादा आपको बारीक नहीं करना है। देखिए इसमें दानेदार आपको दिख रहा है, तो ऐसा ही हमें इसे पीसना है। और इसमें डाल लेते हैं नमक। नमक आपको पापड़ में, कोई भी पापड़ आप बना रहे हैं तो कम ही डालिए। डाल लिया है मैंने जीरा, क्योंकि जब आप नमक ज़्यादा डालेंगे ना तो तलने पे थोड़ा सा इसमें नमक ज़्यादा लगता है, क्योंकि ये सूखता है। तो अब इसे अच्छी तरह आपको फेंट लेना है। आपको लगता है इस समय कि थोड़ा गाढ़ा है तो आप इसमें दो तीन चम्मच पानी और डाल लीजिए और खूब अच्छी तरह चम्मच की हेल्प से इसे मैंने फेंट लिया है। ये देखिए बिल्कुल गाढ़ी गाढ़ी कंसिस्टेंसी इसकी आपको दिख रही है। और अच्छी तरह फेंट लेने से आपका पापड़ अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा, यानी कि एकदम फुल्का फुल्का सा, कड़ा नहीं होगा। अगर आप इसको अच्छी तरह फेंट लेंगे दो से तीन मिनट के लिए बढ़िया से आप चम्मच से इसे फेंट लीजिए।
और अब मैंने दूध का पैकेट लिया है। आपके पास अगर पाइपिंग बैग है तो वो ले लीजिए, अगर पाइपिंग बैग नहीं है तो इस तरह का कोई भी पोली बैग ले लीजिए। दूध वाला पोली बैग थोड़ा सा मजबूत होता है तो मैंने वही पोली बैग लिया है। आप इसे किसी ग्लास में रख लीजिए या किसी कटोरी में रख लीजिए। मैंने इसमें अपने सारे चावल को इतना तो एक बार नहीं भर पाएगा इसमें, इसलिए इसे दो बार करके मैं बनाऊंगी। तो तीन चार चम्मच मैंने इसमें डाल लिया है। और अब मैंने यहाँ पे मोटा एक प्लास्टिक सीट लिया है। आप चाहें तो आटे की थैली मोटी आती है उसे भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो फ्रिज के ऊपर जो मैट आता है ना वो भी मोटा होता है, उसे भी आप ले सकते हैं। तो आप उस पर बनाएंगे तो काफ़ी अच्छा पापड़ बनता है। बाकी आपके घर में कोई भी पतला पोली बैग हो उस पर भी आप इसे आसानी से बना सकते हैं। ये चिपकता बिल्कुल नहीं है। और अब एक कट लगा लिया है मैंने, थोड़ा सा कट मोटा ही लगाइए क्योंकि सूखेगा ना तो ये एकदम पतला पतला बन जाता है। और बस मैंने चकली का शेप दे दिया है। तो गोल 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 बनाने में सबको मज़ा भी आता है। आप घर में और भी फैमिली है आपको, बस एक एक पोली बैग में भरिए और भर करके सबको पकड़ा दीजिए। ऊपर आप चाहें तो एक रबर बैंड से इसे कस लीजिए, नहीं तो आप हाथों की हेल्प से भी, मैंने तो रबर बैंड नहीं लगाया है, तो आप चाहें तो रबर बैंड लगा लीजिए। लगा करके और इस तरह पूरी फैमिली बैठ करके और बना लीजिए। ये ये पापड़ ऐसा होता है कि साल में एक बार हम लोग बना लेते हैं और बना करके बहुत अलग-अलग तरह के पापड़ घर में पापड़ चिप्स बनता है इस वक्त। और सभी सुखा करके बढ़िया बढ़िया वगैरह रख ली जाती है और पूरे साल इसे एंजॉय करते हैं। बीच-बीच में इसे दो चार महीने पे आप धूप ज़रूर लगाते रहिए, क्योंकि अगर आप इसी तरह बंद करके छोड़ देंगे तो ये थोड़ा सा सिल जाता है। कोई भी पापड़, यही नहीं कोई भी पापड़, तो आप जब भी दो तीन महीने हो तो पापड़ के डब्बे को खोल करके उसे धूप ज़रूर लगा लीजिए लीजिए ताकि आपका पापड़ सालों भर बिल्कुल फ्रेश रहेगा। ये देखिए यहाँ पे ये थोड़ा थोड़ा सूख गया है, एक दिन हुआ है। मैंने इसे रात भर के लिए पंखे में ही छोड़ा है, अभी अभी धूप में नहीं दिया रखा है क्योंकि इस वक्त दिल्ली में थोड़ी कम धूप निकल रही है। तो ये देखिए सूख गया है अब, और दूसरे दिन मैंने इसे धूप में सुखा दिया था, एकदम कुरकुरा हो गया है।
और कलर भी देखिए कितना अच्छा, बिल्कुल सफ़ेद। और जो हमने कलौंजी इसमें डाला है ना, जीरा नहीं डाला है, सॉरी फ्रेंड्स, मैंने इसमें कलौंजी डाला है। और इसे तेल गरम अच्छा हो जाने दीजिए और फिर अपने तेल को बिल्कुल मीडियम कर लीजिए। और अब आप डालिए, क्योंकि एकदम हाई पे डालेंगे ना तो लाल हो जाएगा ये और अंदर से कच्चा कच्चा सा रह जाएगा। तो तेल को गरम कर लीजिए और फिर मीडियम कर दीजिए। और अब अपने पापड़ को तलिए। देखिए कितना सफ़ेद और देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है। ऐसा लगता है बिल्कुल मार्केट का ख़रीदा हुआ पापड़ का पैकेट है ये। और आप देख ही सकते हैं, घर में बस एक कटोरी बचे हुए चावल से मैंने ये पापड़ बनाया है। तो आप जब भी चावल बचे ये पापड़ बना लीजिए। अगर चावल नहीं बचता है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा चावल बना लीजिए और बना करके इस पापड़ को बना लीजिए। इसमें अलग-अलग आप फ्लेवर डाल सकते हैं, ज़ीरा डाल सकते हैं, चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, तिल डालकर बना सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल कुरकुरा हुआ है पापड़ हमारा, मुंह में डालते ही घुल जाएगा। तो चावल को आप अच्छी तरह फेंट लेंगे ना, चावल के पीसे हुए जो पेस्ट है उसको, तो आपका पापड़ बिल्कुल फुल्का होगा। आपको कैसी लगी मेरी ये पापड़ की रेसिपी? अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करें। और आपको कौन से पापड़ की रेसिपी चाहिए आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं वो पापड़ आपके साथ शेयर करूंगी। तो मिलेंगे फिर अगली बार अगली रेसिपी में, तब तक के लिए take care and bye bye.